नमस्कार स्वागते अब सभी का न्यूस 21 में मैं हूँ आपकी साथ हर्षदा अब खाबरी अन्य राज्यों से नस्यूआई के एक परतिनीदी मंडल ने कलेक्टर अवनीश शरन से मुलाकात की और जिला शिक्षय अधिकारी टीच आर साहू के खिलाफ स्री चितन ने टेक्नो स्कूल और महरसिश शिक्षा संस्थान में व्याप्त एनियमित्ता और फरजिवाड़े पर कारवाई की मांग क नस्यूआई के चात्र नेताओं ने कलेक्टर को बताया कि उन्होंने कई बार जिला शिक्षय अधिकारी से इन स्कूलों के खिलाफ शिकायत की थी लेकिन अब तक कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया है छात्र नेताओं का आरोब था कि शिक्षा विभाग के अधिकारियों के उदासीन्ता के कारण छात्रों का भविश्य शंकट में पड़ रहा है कलेक्टर से मुलाकात के दोरान NSUI परतिनीदियों ने यह भी कहा कि यदि जल्द ही इस मामले में कारवाई नहीं की जाती है तो वे उग्रा अंदुलन कर सकते हैं बिलासपूर से ललित गोपाल की रिपोर्ट दो-दो संसाय संचालित हो रही है जो नियम की बिल्कुल खिलाफ है हमने इसके सिकायत कराई थी लगबख तीन महीने पहले अब तक इसके किसी प्रकार की जिलास इसकारी से जहां पर यह क्लियर था कि वहां सब्सक्राइब करें सिकायत करें जो पर दोगबख तीन में प्रकार की कोई भी जाच उस पर नहीं हुई हमने यह मांग की थी कि आपके दौरा जो जाच रिपोर्ट दी जारी हमें दी जाए उनके दौर एक जाच रिपोर्ट टेकन्यों से बनाइब ही गई लेकिन वोई स्कूल की जाच रिपोर्ट पूरे तरीके से फरजी थी, उसमें जो जाच में सनलिप थे थे, उसमें चंदरभान सिंग जिन का नाम है, उनके द्वारा पूरे तरीके से गलाच रिपोर्ट बनाएगी, मैं आपको यह भी बता दू, कि जिला सिच्छाथकारी आज तो को जाच कमेटी की रिपोर्ट पूरी नहीं हो पाई है, हमने जिला सिच्छाथकारी से जितनी बार भी बात की, हर बार हमें सिर्फ यह अस्वासन दिया जाते हैं, कि जाच चरी जाच, आखिर जाच का कोई तो एक पैरामीटर होगा, कि जाच कितने दिन में आपके तो कम्प्लीट कर लिया जाएगा, लेकिन तीन महीने हो रहे हैं, चार महीने हो रहे हैं, इतने बड़े-बड़े अंदोलों के, जिला सिच्छाथकारी तो आभी तक उसमें जाच रिपोर्ट सम्मीत नहीं कीगी, मैं आपको एभी बता दू, कि वही जिला सिच्छाथकारी जिनके उपर ED का छापा पड़ा था, 10 करोड से जादा की संपत्ती ED ने इनके उपर बताया की 10 करोड से जादे संपत्ती इनके पास है, इनके उपर F.I.R. तक हुआ, लेकिन सोची है, इसके बाद भी आयसदिक संपत्ती होने के बाद भी 36 गण में बैठी भारती इनता पा संस्था और जिला सिच्छादकारी, इसके बीच में कैसे एक मदिस्ता की जा सके इनके पैसे के लेंद दिन का और वही सारा पैसा, जो इन संस्थाओं से जाच नहीं होती, सारा पैसा जिला सिच्छादकारी पास आता है, जो ED आप सब के सामने दिखा चुकी है, F.I.R. तक की जाए, और जिला सिच्छादकारी जो ED जैसे गंभीर मामले में, संपत्ती मामले में, जिसके उपर F.I.R. तक हुआ है, उनके उपर कारवाई करें, और अगर जो 15 दिन के अंदर कलेक्टर महोदय द्वारा भी हमें कोई ऐसा रास्ता नहीं दिखाया जाता, हमें ऐसे स्कूल और EK विल्डिंग में कॉलेज का उन्होंने संचालन कर रहे हैं लगातार EK इस्ट आपके साथ और हम लोग इसकी शिकाया जो नियम के विरुद्ध है, घ्यापन के सब्सक्राइब करते हैं तो समाज में जाते हैं आज हम लोग सीकायत लेके कलेक्टर के पासा है कलेक्टर 15 दिन के अंदर हम लोग उन्हें करवाई नहीं करती तो हम लोग अनिस्टीट का लिंगो कार पर बैठेंगे तो